नमस्कार दोस्तों, पाथफाइंडर में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है Dr Mahipal Singh Rathore और आज इस लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे एक अंतर्राष्ट्रीय घटना की जो यूरोप में हुई है इस हफ्ते, और इसने अंतर्राष्ट्रीय नागरिक उड्डयन के मामलों में एक सवाल उठा दिया है कि किस प्रकार से सिविल फ्लाइट्स सेफ हैं या नहीं। तो Belarus नाम के देश ने एक सिविलियन एयरक्राफ्ट को ज़बरदस्ती अपने देश में लैंड करवाया, फोर्सफुली लैंड करवाया, ताकि एक सरकार विरोधी पत्रकार को गिरफ्तार किया जा सके। इस पूरी घटना के क्या मायने हैं, किस प्रकार से ये घटना हुई, इसको हम डिस्कस करेंगे। और साथ ही में ICAO यानी कि इंटरनेशनल सिविल एविएशन ऑर्गेनाइजेशन का क्या यहाँ पर रोल हो सकता है, इसको भी हम डिस्कस करेंगे। तो एक फ्लाइट ग्रीस से टेक ऑफ करती है 23 मई को और उसको जाना था यहाँ पर लिथुआनिया में, Vilnius जो कि कैपिटल है। तो एथेंस से Vilnius के लिए फ्लाइट थी और रास्ते में Belarus के कैपिटल Minsk में इस फ्लाइट को ज़बरदस्ती लैंड करवा दिया गया, फोर्सफुली लैंड करवा दिया गया using a MiG 29 fighter jet. अगर आप Unacademy पर मेरे Special क्लास या Plus Course के अपडेट्स प्राप्त करना चाहते हैं तो इस आईडी पर मुझे वहाँ फॉलो कीजिए। अन्य सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर MAHIPAL RATHORE मेरा हैंडल है। इस लेक्चर का पीडीएफ आपको pathfinder underscore UPSC Telegram channel पर उपलब्ध होगा। रविवार यानी 30 मई को Unacademy Combat होने वाला है। 11 बजे कॉम्बैट होता है। 60 मिनट्स में 60 क्वेश्चंस आपको आंसर करने होते हैं। इससे आपको अपनी रैंक मालूम चलेगी अन्य एस्पिरेंट्स के मुकाबले। और दूसरा, आप Unacademy के scholarships को यहाँ पर जीत सकते हैं। फ्री में आपको Subscription मिल सकता है अगर आप अच्छी रैंक लेकर आते हैं। तो टॉप 500 रैंक्स के लिए scholarships अवेलेबल हैं। कॉम्बैट में हिस्सा लेने के लिए आपको केवल एक कोड यूज़ करना होगा। You can use this code. तो Belarus में ये प्लेन को डाइवर्ट कराया गया एक जर्नलिस्ट को अरेस्ट करने के लिए। Ryanair नाम की कंपनी की ये फ्लाइट थी जो एथेंस ग्रीस से Vilnius लिथुआनिया जा रही थी और इसको Belarus के Minsk इंटरनेशनल एयरपोर्ट पे लैंड करवाया गया। तो यहाँ पर है ग्रीस, ये रहा लिथुआनिया और ये रहा Belarus जिसका कैपिटल है Minsk. तो यहाँ पर आप इसका फ्लाइट पाथ अगर देखें तो स्ट्रेट लाइन में जा रहा है ये प्लेन लिथुआनिया की तरफ और बिल्कुल लिथुआनिया में एंटर होने ही वाला था, उसे कुछ ही देर पहले इसको यहाँ पर डाइवर्ट कराया गया और Minsk में लैंड करवाया गया। तो यहाँ पर लैंड करवाने के पीछे रीज़न ये बोला गया कि प्लेन में एक बम है, एक bomb है और इसको आतंकवादियों ने रखा है वहाँ पर और सिक्योरिटी थ्रेट का हवाला दिया गया। तो एयरक्राफ्ट को ये कहकर लैंड करवाया गया कि आपके प्लेन में एक bomb है और सिक्योरिटी थ्रेट के कारण आपको लैंड करना ज़रूरी है। तो जब ये प्लेन लैंड हुआ उसमें 170 लोग थे, 12 अलग-अलग देशों के। लेकिन जब प्लेन फिर से टेक ऑफ करता है 7 घंटे बाद तो एक व्यक्ति उस प्लेन से गायब था and that was Belarusian journalist and opposition activist Roman Protasevich. Roman Protasevich 26 साल के एक जर्नलिस्ट हैं जो Belarus के नेक्स्टा टेलीविजन नेटवर्क के साथ काम करते हैं। ये पिछले कई महीनों से Alexander Lukashenko की सरकार के खिलाफ एक्टिव थे, मुखर थे अपने news चैनल और प्रोग्राम्स में।
Lukashenko कौन है? Alexander Lukashenko 1994 से Belarus के प्रेसिडेंट बने हुए हैं। तो यूएसएसआर का जब विघटन हुआ था उसके बाद Belarus एक इंडिपेंडेंट देश बना, तब जो पहले चुनाव हुए थे तभी से Lukashenko वहां पर राष्ट्रपति बने हुए हैं। तो कुछ सालों तक तो सब कुछ ठीक था, लेकिन अब रिसेंट ईयर्स में Lukashenko पर तानाशाह बनने का आरोप लगाया जा रहा है। और जो 2020 में वहां चुनाव हुए थे उनमें धांधली के आरोप लगाए हैं वहां के सभी ऑपोजिशन पार्टीज ने। और जब रिजल्ट आया था चुनाव का जिसमें Lukashenko फिर से जीत गए थे, तो उस समय Belarus में बहुत सारे प्रोटेस्ट हुए थे, बड़े स्तर के प्रोटेस्ट हुए थे। ये सितंबर 2020 की बात है। और अब इसी प्रोटेस्ट के दौरान जो नेक्स्टा टीवी है उसने राष्ट्रपति का विरोध किया था और नेक्स्टा पर यह आरोप लगाया गया है Lukashenko द्वारा कि इन्होंने ही ये कई सारे प्रोटेस्ट ऑर्गेनाइज करवाए थे आफ्टर दीज इलेक्शंस। तो इसीलिए Lukashenko ने पर्सनली ये मिग 29 अभी भेजा, इस प्लेन को लैंड करवाया ताकि Roman Protasevich को फिर से Belarus लाया जा सके। प्रोटासेविच जो हैं ये Belarus छोड़ के पड़ोसी देश पोलैंड में रह रहे थे पिछले कई महीनों से, क्योंकि वहां की जो सरकार है वो इनको अरेस्ट करना चाहती थी इस कारण से। तो नेक्स्टा नेटवर्क ने ये स्टेटमेंट दिया था कि प्लेन में कोई bomb नहीं था, कोई सिक्योरिटी ब्रीच नहीं थी, केवल एक बहाना बनाया गया ताकि Roman Protasevich को डिटेन किया जा सके। प्रोटासेविच Belarus में एक वांटेड लिस्ट में थे जब से ये 2020 वाले प्रोटेस्ट चल रहे हैं, तो Alexander Lukashenko इनको काफ़ी समय से अरेस्ट करवाना चाहते थे। प्रोटासेविच पिछले कई महीनों से पोलैंड में रह रहे थे और Belarus की सरकार ने पहले पोलैंड को रिक्वेस्ट भी करी थी कि इनको हमारे हवाले कर दिया जाए, लेकिन ये एक्स्ट्राडिशन रिक्वेस्ट पोलैंड ने नकार दी थी, मना कर दिया था। और उसके बाद अब ये इस प्रकार से इनको अरेस्ट किया गया है जबरदस्ती प्लेन को लैंड करवाकर। Lukashenko ने अब इन पर आरोप क्या लगाया है प्रोटासेविच के ऊपर कि ये आतंकवाद फैला रहे थे और दंगे भड़का रहे थे देश में 2020 में, और इसके लिए 15 साल की वहां पर सजा का प्रावधान है। तो मानकर चलो कि Roman Protasevich अभी काफ़ी समय तक जेल से बाहर नहीं आने वाले हैं। और जब ये प्लेन Minsk में लैंड कर ही रहा था उसी समय प्रोटासेविच ने अपने सहयात्रियों को कह दिया था प्लेन में कि यहाँ पर मौत की सज़ा होने वाली है, मुझे मुझे अरेस्ट करने के लिए प्लेन लैंड करवाया जा रहा है, ये बात उन्होंने कह दी थी। और 7 घंटे तक उस प्लेन की वहाँ पर जांच हुई, सभी यात्रियों को उतार कर सिक्योरिटी जांच करी गई पूरे प्लेन की, यात्रियों की। और जब सभी यात्रियों को फिर से प्लेन में बैठाया गया, बोर्ड करवाया गया, तो उस समय प्रोटासेविच यात्रियों में शामिल नहीं थे और ये news तभी आने लग गई थी। अब इसके कारण यूरोपियन यूनियन के नेता काफ़ी नाराज़ हैं, खास करके लिथुएनिया के जो प्रेसिडेंट हैं उन्होंने तो ये कहा कि ये बिल्कुल गलत है और इस प्रकार से ट्रांसपोर्टेशन रूट को थ्रेटन नहीं किया जा सकता, तो कोई भी फ्लाइट जो Belarus के ऊपर से उड़ रही है अब वो सेफ नहीं है, इससे बहुत ही नुकसान हो सकता है। तो लिथुआनिया के प्रेसिडेंट ने कहा कि पूरी दुनिया को और ख़ास करके यूरोपियन यूनियन को कि इसके लिए इमीडिएट action लेना ज़रूरी है। एक बात यहाँ पर यह याद रखिएगा कि यूरोपियन यूनियन में लिथुआनिया शामिल है, ग्रीस शामिल है, यानी कि जिन दो देशों के बीच में ये फ्लाइट जा रही थी वो दोनों देश ईयू का हिस्सा हैं, लेकिन Belarus ईयू का हिस्सा नहीं है। Belarus और यूक्रेन दोनों ऐसे देश हैं ईस्टर्न यूरोप के जो यूरोपियन यूनियन का आज भी हिस्सा नहीं है, बाकी नॉर्वे भी नहीं है, अब तो यूके भी नहीं है, लेकिन ये वाले देश काफ़ी इंटीग्रल हैं। अब होता क्या है कि देखो ये सारे देशों के बीच में जो फ्लाइट्स चलती हैं, फ्लाइट पाथ तो इन सभी देशों के ऊपर से जाता है, लेकिन अब Belarus के ऊपर से फ्लाइट जाना बहुत ही रिस्की है क्योंकि कल को ये घटना किसी और देश की फ्लाइट के साथ भी घटित हो सकती है।
एक और इंपॉर्टेंट बात यह है कि रशिया Belarus को बहुत सपोर्ट करता है। इनफैक्ट Lukashenko पावर में ही इसीलिए बने हुए हैं क्योंकि व्लादिमीर पुतिन का, रशिया का पूरा सपोर्ट इनको हासिल है और इसीलिए ये यूरोपियन यूनियन का हिस्सा भी नहीं बने हैं। इनफैक्ट नेक्स्टा टीवी जिसके लिए Roman Protasevich काम करते थे, उनके एडिटर इन चीफ ने तो साफ तौर पर यह कहा कि ये पूरी घटना केजीबी ने अंजाम दी है। केजीबी जो कि रशियन सिक्योरिटी एजेंसी है, इंटेलिजेंस एजेंसी है, उस, उसने ही ये पूरा घटनाक्रम चलवाया है। यूरोपियन कमीशन की प्रेसिडेंट यूर्सुला वॉन डेर लियन ने काफ़ी सख्त टिप्पणी करी इस पर। इन्होंने कहा कि इंटरनेशनल एयर ट्रांसपोर्ट के रूल्स को तोड़ने की सज़ा कुछ ना कुछ होगी, देयर विल बी कॉन्सिक्वेंसेस। तो प्रेशर तो आ रहा है यूरोपियन यूनियन का, लेकिन एग्जैक्टली ये क्या कर सकते हैं क्या नहीं, ये देखने लायक होगा क्योंकि Belarus ईयू का हिस्सा नहीं है। कई सारे नॉन ईयू कंट्रीज ने भी इसकी निंदा करी, जैसे कि नॉर्वे, उसने भी Belarus की निंदा करी इस काम को लेकर, इस घटना को लेकर। और यूके ने तो साफ तौर पर यह कह दिया कि ये एक hijacking थी और ये hijacking Belarus की सरकार के द्वारा करी गई है। यूएसए का भी स्टेटमेंट आया, secretary of state Antony Blinken ने भी इसके ऊपर काफ़ी सारी बातें इन्होंने कही और ये कहा कि use of a military aircraft to escort a plane is deeply concerning. तो मिलिट्री एयरक्राफ्ट को आप सिविलियन प्लेन्स को ज़बरदस्ती लैंड करवाने के लिए इस्तेमाल नहीं कर सकते, ये गलत है। और इसके रिस्पॉन्स में अब यूरोपियन यूनियन ने क्या करा कि अपने देश की कई फ्लाइट्स को बैन कर दिया है कि आप Belarus के ऊपर नहीं उड़ेंगे। तो जो Belarus का एयर स्पेस है उसको यूरोपियन यूनियन ने कुछ समय के लिए अभी ये कह दिया कि हमारे प्लेन इस एयर स्पेस के ऊपर फ्लाई नहीं करेंगे और ना ही उनके एयरपोर्ट्स पर लैंड करेंगे। और कई इंटरनेशनल कैरियर्स जैसे कि फिन एयर, सिंगापुर एयरलाइंस, इन्होंने भी अपनी फ्लाइट्स को Belarus के ऊपर उड़ने से मना कर दिया है, सस्पेंड कर दिया है सिंस ट्वेंटी फिफ्थ मई। लेकिन इस पूरे मामले में ICAO क्या करेगा ये देखने लायक होता है। International civil aviation organisation ICAO की स्थापना करी गई थी उन्नीस सौ सैंतालीस में, जब कई देशों ने मिलकर शिकागो कन्वेंशन पर साइन किए थे। शिकागो कन्वेंशन एक संधि है जिसके तहत अंतर्राष्ट्रीय नागरिक उड्डयन के नियमों की पालना करी जाएगी, क्या सेफ्टी और सिक्योरिटी स्टैंडर्ड्स होंगे, इन सबको तय किया गया था। तो शिकागो कन्वेंशन, शिकागो यूएसए का शहर है, वहां पर यह ट्रीटी साइन हुई थी और उसके बाद ICAO का गठन हुआ था। याद रखिएगा कि ICAO अब यूनाइटेड नेशंस की एक स्पेशलाइज्ड एजेंसी है और इसका हेडक्वार्टर है मॉन्ट्रियल कनाडा में। लेकिन ICAO के पास क्या इतने पावर हैं कि वो किसी देश को इस तरह की घटना के लिए पीनलाइज कर सके या फिर उसके एयर स्पेस को ब्लॉक कर सके? इसका आंसर है नहीं। ICAO के पास इस प्रकार का कोई पावर नहीं है। हालांकि पश्चिमी देश जो हैं, खास करके यूएसए, वो ये कह रहे हैं कि हम Belarus के एयर स्पेस को बंद करवा देंगे, लेकिन वो क्या कर सकते हैं, ICAO के थ्रू नहीं कर सकते। अपने अपने देश की एयरलाइंस को ये कह सकते हैं कि आप Belarus के ऊपर मत उड़िए। फॉर एग्जाम्पल, भारत अपने देश की सभी प्राइवेट और सरकारी एयरलाइंस को ये कह देगा कि आप Belarus के ऊपर अपनी फ्लाइट्स को ना लेकर जाएं, तो वैसे पॉसिबल है। ICAO के माध्यम से ये करना पॉसिबल नहीं है। अमेरिका और यूरोप की कई सरकारों ने ऑलरेडी ये काम कर दिया है, अपने देश की एयरलाइंस को कह दिया है कि आप Belarus पर मत उड़ान भरिए। और प्रेसिडेंट Alexander Lukashenko तो ऑलरेडी कई प्रकार के सैंक्शन से गुजर रहे हैं। यूएस और यू ने, ईयू ने पहले से ही उन पर बहुत सारे सैंक्शंस लगा रखे हैं और अब ये सैंक्शंस और बढ़ाए जाने की उम्मीद है।
यूएस ने ICAO की 36 देशों की काउंसिल की बैठक भी बुलाई है और इस बैठक में यह तय किया जाएगा कि इस घटना की जांच करी जाए, इन्वेस्टिगेट करा जाए और भविष्य में इस प्रकार की घटना ना हो इंटरनेशनल एविएशन में, ये सुनिश्चित किया जाए। लेकिन ICAO के पास कोई रेगुलेटरी पावर नहीं है कि वो किसी देश के एयर स्पेस को पूरी तरह से ब्लॉक कर सके। ICAO मेनली सेफ्टी और सिक्योरिटी स्टैंडर्ड्स को देखता है और उसी स्टैंडर्ड्स को ऑपरेट करता है, इसी के लिए ये काम करता है। तो यहाँ पर वैसे भी काम बहुत स्लो होते हैं क्योंकि एक सौ तिरानवे देश इसके मेंबर हैं, इंक्लूडिंग Belarus, ये सभी इसके मेंबर हैं और यहाँ पर एक कंसेंसस बनना बहुत ही मुश्किल है, इसीलिए ICAO के काम जनरली बहुत स्लो होते हैं। और पहले भी इस तरह की समस्याएं आ चुकी है जब एयरपोर्ट सिक्योरिटी को लेकर ICAO के अंदर काफ़ी डिस्प्यूट्स रहे हैं। तो ICAO अभी मेनली सिक्योरिटी और सेफ्टी हवाई जहाज़ों की उसको लेकर ही बात करता है। और 1970 और 80 के दशक में जब दुनिया में बहुत सारी हाईजैकिंग्स हो रही थी, उस समय भी ICAO के अंदर ये डिस्प्यूट चला था कि अगर कोई हाईजैक प्लेन है तो क्या उसको लैंड करने की परमिशन देना ज़रूरी है या नहीं। इसको लेकर काफ़ी बवाल हुआ था वहाँ पर और कोई भी कंसेंसस वहाँ पर तब नहीं बन पाया था। तो अभी जो उम्मीद है वो यही है कि या तो नेटो या फिर ईयू की तरफ से कोई प्रेशर आएगा Belarus के ऊपर, तो ये देखना होगा कि नेटो क्या action लेता है। कोई ना कोई action नेटो का ज़रूर होगा। नेटो के सेक्रेटरी जनरल ने भी इस पूरी सिचुएशन के ऊपर अपना एक स्टेटमेंट दिया था। और एक इंटरेस्टिंग बात यहाँ पर यह थी कि Belarus ने सिक्योरिटी थ्रेट के लिए नाम किसका इस्तेमाल किया, हमास का। एक्चुअली क्या है कि देखो 70 और 80 के दशक में बहुत सारे पैलेस्टीनियन ऑर्गेनाइजेशन थे जो प्लेन्स को हाईजैक किया करते थे। तब ये बहुत कॉमन था सिक्सटीज सेवेंटीज एटीज़ में, मतलब hijacking हुई है तो मान के चल लो कि शायद हमा, हमास नहीं किसी पैलेस्टीनियन ऑर्गेनाइजेशन ने करी होगी। हमास का तो गठन ही 1988 में हुआ था, तो हमास से पहले भी बहुत सारे ऑर्गेनाइजेशन थे जैसे कि पीएलओ वगैरह, वो हाईजैकिंग्स करवाया करते थे। तो इसीलिए इन्होंने भी सीधा नाम डाल दिया हमास पे और हमास ने तुरंत स्टेटमेंट दिया कि हमारा इस hijacking से कोई लेना देना नहीं है, हम क्यों Belarus में जाकर हाईजैक करेंगे। तो ये थोड़ा सा एक इंटरेस्टिंग घटनाक्रम था उस समय के लिए। तो अब देखना होगा कि ICAO या फिर यूएस लेड नेटो के द्वारा क्या यहाँ पर action लिया जाता है। ICAO के पास डायरेक्टली कोई पावर नहीं है, जो काम होगा वो या तो नेटो के द्वारा किया जाएगा या फिर यूरोपियन यूनियन के द्वारा। अगर आपको इस लेक्चर का पीडीएफ डाउनलोड करना है तो इन टेलीग्राम चैनल से उसे डाउनलोड कर सकते हैं। Unacademy के Subscription पर इस वक्त एक फोर इन वन ऑफर चल रहा है जिसमें आपको free notes, extended validity, EMI option और 10% एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा अगर आप MAHIPAL कोड यूज़ कर लेते हैं। और यहाँ पर आपको भारत के बेस्ट एजुकेटर्स के द्वारा लाइव क्लासेस में पढ़ाया जाता है। प्लस और आइकॉनिक दो प्रकार के Subscription है। इन सभी Subscription के लिए आपको ये वाली प्राइसेस पे नहीं करनी है। कोड को यूज़ करके आपको फ्लैट 10% डिस्काउंट मिल जाएगा। और यहाँ पर हर हफ्ते नए बैचेस बनते हैं, तो आपको सोचने की ज़रूरत नहीं है कि मैं किससे पढ़ूँ, कहाँ पढ़ूँ, क्या पढ़ूँ। आप Subscription लो और तुरंत बैच ज्वाइन कर लो। हिंदी, इंग्लिश और बाइलिंगुअल तीनों ही भाषाओं के बैचेस यहाँ पर लगातार बनते रहते हैं और आपको टीचर्स रेगुलर टाइम पर रेगुलर क्लासेस यहाँ पर लेते रहेंगे। मेरा भी आर्ट एंड कल्चर का एक कोर्स चल रहा है, आप चाहें तो इसको भी ज्वाइन कर सकते हैं अगर आप एक Plus Course सब्सक्राइबर हैं। तीन फ्री टेस्ट सीरीज हैं, इनको ज्वाइन करके अपना प्रीलिम्स का स्कोर इंक्रीज कीजिए। टेस्ट सीरीज को ज्वाइन करने के लिए all you need is a unlock code. और इन सभी एग्जाम्स की तैयारी के लिए भी कोर्सेज अवेलेबल हैं, आप ऐप या फिर वेबसाइट पर जाकर इन्हें चेकआउट कर सकते हैं। Thank you very much for watching this, have a great day.